आज बनाएंगे हम आलू मटर की सब्जी जो होगी एकदम ढाबा स्टाइल। बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगी और इसका टेस्ट भी एकदम ढाबा स्टाइल ही होगा। आप एक बार बनाओगे बार बार खाओगे वाली रेसिपी रहेगी ये। तो इसको ट्राई ज़रूर करना। तो चलो इसको बनाते हैं।
नमस्ते, मैं संतोषी Santoshi Kitchen में आपका स्वागत करती हूँ। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना।
सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे हम आलू। तो ये मैंने उबले हुए आलू लिए हैं, ये करीब होंगे आधा किलो। फिर क्या करेंगे हम इसको चाकू की सहायता से इस टाइप से कुछ बड़ा बड़ा हमें इसको काट लेना है। हमें इसको एकदम शेप में नहीं काटना है, आप कैसे भी इसको शेप में काट सकते हो, बस ये एकदम ज़्यादा मैश नहीं होना चाहिए। ये देखिए आपको कुछ इस टाइप से इसको बड़ा बड़ा काट लेना है। अब क्या करेंगे, हम लेंगे मटर। तो ये मैंने फ्रोज़न मटर ली है जिसको मैंने अच्छे से उबाल लिया था। ये लिए है मैंने 200 ग्राम। आप एकदम ताज़ा मटर भी ले सकते हो। अब हम सब्जी में डालने के लिए पेस्ट बनाएंगे, जिसके लिए लिए है मैंने आधा कप दही। इसमें डालेंगे हम वन टेबलस्पून हल्दी पाउडर और वन टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर और वन टेबलस्पून धनिया पाउडर। फिर डालेंगे हम इसमें वन टेबलस्पून सौंफ का पाउडर। सौंफ डालने से क्या होगा, जो सब्जी का टेस्ट है वो बहुत ही अच्छी तरीके से आएगा। अब एक कढ़ाई में डालेंगे हम फोर टेबलस्पून तेल और इसको हम अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे हाफ टेबलस्पून जीरा। फिर इसमें डालेंगे हम चुटकी भर हींग। फिर हमें इसमें डालना है तीन मीडियम साइज़ के कटे हुए प्याज और इन्हें हमें जब तक पकाना है जब तक जो प्याज है वो थोड़े से पिंकिश ब्राउन ना हो जाए। हमें एकदम ज़्यादा भी ब्राउन नहीं करना है, हमें थोड़ा पिंकिश ब्राउन करना है। पाँच मिनट में ये देखिए हमारे जो प्याज है वो बहुत ही अच्छी तरीके से पक गए हैं। आपको इतना ही उसको पकाना है। अभी जो हमने दही का पेस्ट बनाया था वो हम इसमें डाल देंगे। जब आप सब्जी में दही का पेस्ट ऐड करोगे उस टाइम जो गैस की आंच है वो आपको लो रखनी है। लो हमें गैस की आंच इसलिए रखनी पड़ती है क्योंकि जब हम दही डालेंगे और गैस की आंच अगर तेज़ होगी तो वो दही फट सकती है। और अब आपको क्या करना है, इसको तब तक पकाना है जब तक जो दही है वो अच्छी तरीके से तेल ना छोड़ दे। दही ने अच्छी तरीके से तेल छोड़ दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर की प्योरी, जो मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे। इसको भी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इस मसाले को भी हमें जब तक पकाना है जब तक जो मसाले हैं वो अच्छे से तेल ना छोड़ दे। ये देखिए जो मसाला है बहुत ही अच्छी तरीके से पक गया है और इसने तेल भी छोड़ दिया है। अब हम इस स्टेज पे ऐड करेंगे उबले हुए आलू, जो हमने अच्छी तरीके से इसको काट के रख लिया था। इसको आपको इसमें मिक्स कर लेना है। अब क्या करना है, हम जब इसको मिक्स करेंगे तो आपको ना थोड़ी देर इसको मसालों में भी पकाना है। मतलब आपको एकदम से इसको डालने के बाद पानी नहीं डालना है। आलू को जब हम ऐसे मसालों में थोड़ी अच्छी तरीके से भूंज लेते हैं तो इससे क्या होता है, आलू में बहुत ही अच्छा टेस्ट आने लगता है मसालों का। अब हम इस स्टेज पे ऐड करेंगे मटर। तो मटर जो हमने उबाल के रखी थी वो डालेंगे और साथ में डालेंगे हम इसमें गरम मसाला और वन टेबलस्पून नमक। अब हमें इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। आपको इसको कम से कम दो से तीन मिनट तक अच्छी तरीके से मिक्स करना है जब तक जो आलू है और मटर है वो मसालों में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगी।
फिर हम डालेंगे इसमें कसूरी मेथी। कसूरी मेथी एकदम ऑप्शनल है, अगर आपको एकदम ढाबे जैसा फ्लेवर चाहिए तो आप इसमें कसूरी मेथी ऐड कर सकते हो। आलू और मसाले बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स भी हो गए हैं और अच्छी तरीके से भुंज भी गए हैं। अब इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो ये करीब मैंने दो ग्लास इसमें पानी ऐड किया है। अगर आप इस सब्जी को थोड़ा सा मतलब रसीला चाहते हो तो आप इसमें और ज़्यादा पानी ऐड कर सकते हो। मैंने सिर्फ दो ही ग्लास डाला है क्योंकि मुझे थोड़ी सी है ना सब्ज़ी गाढ़ी गाढ़ी ज़्यादा पसंद है। पानी को भी हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। अब हम क्या करेंगे, हम इसको पकाएंगे। तो क्या करेंगे, हम इसका ढक्कन लगा देंगे और इसको हम पकाएंगे करीब सात मिनट तक। सात मिनट बाद क्या होगा, हमारी जो सब्जी है वो बहुत ही अच्छी तरीके से तेल छोड़ देगी। ये देखिए, ये देखिए सब्जी कितनी अच्छी तरीके से हमारी बन के तैयार हो गई है और कितनी अच्छी तरीके से इसने तेल छोड़ दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्चें जो हमने ऊपर से काट के डाली है। ये एकदम ऑप्शनल है, आप अगर बाद में डालना चाहो तो इसको बाद में भी डाल सकते हो या फिर इसको पहले भी डाल सकते हो। तो बन के तैयार है हमारी ढाबा स्टाइल आलू मटर की बहुत ही टेस्टी सब्जी। आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर करना, बहुत ही टेस्टी लगेगी और एकदम झटपट बन के तैयार हो जाएगी। इसको पूड़ी के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, पराठों के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। मेहमान आए तब बना लो या बच्चों का मन है तब बना लो, बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाती है। ये देखिए है ना एकदम ढाबे जैसी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और मुझे कॉमेंट करके भी ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।